अब आइए, वक्त आ चुका है ज्योतिष और योग की सीरीज में। आप अपनी या अपनों की कुंडली खोलकर देखें कि क्या आपकी कुंडली में ऐसा कोई श्रापित या पितृ दोष बन रहा है। Seventh house most important house होता है। पुरुष की कुंडली में पत्नी का होता है, पत्नी की कुंडली में पति का होता है। इसमें अगर सेवंथ हाउस में सूर्य राहु, गुरु राहु, गुरु केतु, राहु शनि, शनि केतु, इनमें से कोई जो कॉम्बिनेशन मैंने बताया है वो अगर बनता है तो पुरुष को यह समझना चाहिए कि मेरे जीवन में जो पितृ दोष है वह मेरी पत्नी की तरफ से आया है या फिर पत्नी के साथ में वो पितृ दोष है जो मुझे भी परेशान कर रहा है। ऐसा ही सेम पत्नी को भी समझना चाहिए। और ऐसी अवस्था में अपने, जैसे आपको लगता है कि सेवंथ हाउस में ये बना है यानी पत्नी की तरफ से, तो पत्नी के परिवार की कुंडली चेक करवा के उनके श्रापित और पितृ दोष की मुक्ति करनी चाहिए। अगर आप खुद पत्नी हैं और आपके सेवंथ हाउस पति के घर में अगर ऐसा बनता है तो पति के पितृ दोष और उसकी शांति करवाना आपके लिए जरूरी होगा। इससे पति पत्नी के मध्य वैमनस्य और आ, आ, जो शांति है वो बढ़ेगी और जो मनभेद और मतभेद है वो दूर हो जाएगा और आपको बहुत सारे लाभ भी प्राप्त होंगे। शानदार आपका सोमवार गुजरे और यही पितृपक्ष में आपको पितरों का और परिवार का और साथ में भगवान का आशीर्वाद मिले। प्रार्थना के साथ अपनी जुबान को विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।